पानी, किसी भी पदार्थ की तरह अणुओं से बना है इन अणुओं की गतिशीलता तापमान द्वारा निरधारित की जाती है जब गर्मी को पानी में जोड़ा जाता है, तो इसके अणुओं का कमपन बढ़ जाता है, जिससे पानी का विस्तार होता है जैसे ही पानी के अनुकंपन करते हैं, तेजी से वे चारों और उचलते हैं, एक दूसरे को दूर धकेलते हैं, जिससे उनके बीच की जगह बढ़ जाती है यह ग्राफ दिखाता है कि पानी की मात्रा का विस्तार कैसे होता है, क्योंकि इसका तापमान चार डिग्री सेल्सियस से बढ़कर 18 डिग्री सेल्सियस हो जाता है यहां एक graph है जो तापमान की एक बड़ी श्रिंखला पर पानी की मात्रा में वृद्धि को दर्शाता है हालांकि एक महत्वपूर्ण विसंगती है जिसे नोट किया जाना चाहिए जब आप शून्य और चार डिग्री सेल्सियस के बीच graph पर जूम करते हैं तो आप देखेंगे कि इस सीमा में कोई विस्तार नहीं है वास्तव में मात्रा में थोड़ी कमी है यह पानी की अनूठी संपत्ती के कारण एक तरल के रूप में एक ठोस के रूप में कम घनत्व होने के कारण है इसे बर्फ की क्रिस्टलियस अनरचना द्वारा समझाया जा सकता है जब पानी के अनू ठंडा होते हैं तो वे कम कमपन करते हैं क्योंकि तापमान ठंड तक पहुँचता है ये धीमी गती से चलने वाले अनू विशिष्ट बिंदूओं पर एक दूसरे पर एक दूसरे पर खड़े होते हैं एक विशिष्ट जाली आकार के साथ कठोर बर्फ क्रिस्टल बनाते हैं जमे हुए पानी के अनूओं के बीच अपेक्षा कृत बड़ी जगह यही कारण है कि बर्फ पानी की तुलना में अधिक स्वैचिक है और इसी तरह कम घने हैं चूंकि बर्फ को शून्य से 4 डिगरी सेल्सियस तक गर्म किया जाता है इसलिए यह पिघलना शुरू हो जाता है हालांकि क्योंकि पिघलना एक तातकालिक प्रक्रिया नहीं है पानी के अनू क्रिस्टल ये राज्य से एक तरल में बदल रहे हैं समग्र मात्रा में कम हो रहे हैं जबकि पानी के अनू तरल रूप में गर्मी को अवशोशित करते हैं तेजी से अधिक सक्रिये हैं जिससे मात्रा बढ़ जाती है हालांकि क्योंकि बर्फ के क्रिस्टल का पतन इन दो विरोधी प्रक्रियाओं पर हावी है, शुद्ध प्रभाव समग्र मात्रा में कमी है जब पानी 4 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है हालांकि विस्तार पर कबजा कर लिया गया है क्योंकि अधिकांश बर्फ के क्रिस्टल पिघल गए हैं और स्वतंत्र रूप से वाइब्रेटिंग पानी के अनुबढ़ती गतिशीलता के साथ आगे बढ़ सकते हैं